Hello guys, welcome to Study Skill Success. Then यार neet 2022 21 की जो Counselling है उसके रिगार्डिंग एमसीसी द्वारा एक पब्लिक नोटिस जारी किया गया है। इस पब्लिक नोटिस में कुछ एडवाइजरी दी गई है कैंडिडेट्स को, जो कि आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। Then उस वीडियो में मैं आपको पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ। सो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यार, वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले इस लेटर की बात कर लेते हैं, पब्लिक नोटिस जो कि 17 नवंबर 2021 को रिलीज़ किया गया है एमसीसी द्वारा। सबसे पहली बात इन्होंने क्या बोली है, सबसे पहली बात इन्होंने ये बोली है कि आपकी जो एमबीबीएस की सीट्स है आपकी मेरिट बेसिस पे आपको अलॉट करवाई जाएगी, यानी कि जितने आपके neet 2021 के एंट्रेंस एग्जाम में मार्क्स थे उन्हीं मार्क्स के बेसिस पर एक मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी, उसी मेरिट लिस्ट के अकॉर्डिंग आपको जो कॉलेज है वो अलॉट किए जाएंगे। दूसरी एडवाइजरी इन्होंने क्या किया है, एमसीसी ने बोला है कि किसी भी नॉमिनेशन बेसिस पर आपको कोई भी सीट आपको अलॉट नहीं की जाएगी। ठीक है, यहाँ पर एक और बात बोली है कि candidate are advise to beware of any letter issued by scrupulous persons on behalf of MCC regarding allotment of seats. यानी कि जैसे आपके मेरिट लिस्ट पर आपको सीट्स अलॉट की जाएगी, फिर आपका एक प्रोविजनल अलॉटमेंट लेटर आपको जारी किया जाएगा। इस लेटर को जो भी आपको कॉलेज अलॉट होगा, इस लेटर के साथ आपको उस कॉलेज में जाके अपनी सीट को पक्का करना होगा, कंफर्म करना होगा, तभी आपको आपके एमबीबीएस की सीट अलॉट की जाएगी। इसके अलावा कोई भी लेटर किसी भी स्क्रपुलस पर्सन द्वारा या फिर किसी वेबसाइट द्वारा आपको दिया जाता है तो वो आप एक्सेप्ट मत कीजिएगा, वो एमसीसी द्वारा नहीं जारी किया होगा, क्योंकि एमसीसी जो भी लेटर जारी करेगी वो अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर ही करेगी। तीसरी इन्होंने बात बोली है कि आपको फेक एजेंट से सावधान रहना है। आपको पता होगा अभी Counselling जैसे ही आपकी स्टार्ट होगी तो काफ़ी सारे फेक एजेंट्स के आपके पास कॉल आएंगे, मैसेजेस आएंगे, बोलेंगे कि हम आपकी जो सीट्स है मैनेजमेंट कोटा के थ्रू आपको दिलवा देंगे, इतने पैसे लेंगे, ये होगा वो होगा। तो ऐसा कुछ भी नहीं है यार, मैनेजमेंट कोटा के थ्रू कोई भी सीट नहीं मिलती है, तो ऐसे फेक एजेंट से आपको सावधान रहना है। ठीक है, तीसरा है द पासवर्ड आप जो क्रिएट करेंगे, जो आप पासवर्ड क्रिएट करेंगे Counselling के जब करेंगे तब, तो वो पासवर्ड आपको किसी के साथ भी शेयर नहीं करना है। इसके अलावा उन्होंने बोला है एमसीसी जो अपनी Counselling है वो इसी वेबसाइट पर होस्ट करने वाली है, www.mcc.nic.in। इसके अलावा किसी भी अदर वेबसाइट पर जाकर आपको कोई भी रजिस्ट्रेशन नहीं करना है। तीसरा इन्होंने बोला है अगर आपके साथ कोई भी फ्रॉड होता है वेबसाइट या फिर एजेंट के द्वारा, उसकी जिम्मेवारी एमसीसी की नहीं होगी, उसकी जिम्मेवारी आपकी खुद की होगी, क्योंकि आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पर ही वो रिस्क जो है वो ले रहे हैं, तो इसकी जिम्मेवारी एमसीसी जो है वो नहीं लेने वाला। ये कुछ एडवाइजरी है, कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स है जो कि आप सभी के लिए जारी किए गए हैं एमसीसी द्वारा, ठीक है, मेडिकल काउंसिल कमेटी द्वारा। होपफुली आपको पूरा वीडियो समझ में आएगा और जितने भी ये पॉइंट्स थे उनको मैंने अच्छी तरीके से एक्सप्लेन किया है। अगर इसके रिगार्डिंग कोई भी आपका डाउट रह जाता है तो कमेंट कीजिएगा। बाकी Counselling के रिगार्डिंग और मेडिकल एजुकेशन के रिगार्डिंग ऐसी ही वीडियोस आगे भी इस चैनल पर आप सभी को मिलने वाली है, तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। बाकी मिलते हैं यार नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good luck and have a nice day.